नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज सोलह अगस्त सोमवार शाम चार बजे राजस्थान श्रीगंगानगर और हनुमानगढ़ की खास खबरें। अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे के बाद काबुल में हालात और बुरे हो गए हैं। अफगानिस्तान से निकलने का सिर्फ एक रास्ता काबुल एयरपोर्ट ही बचा है, लेकिन आज वहां फायरिंग के बाद स्थिति और बिगड़ गई। फायरिंग के बाद काबुल एयरपोर्ट पर मची भगदड़ में कई लोगों को घायल होने की भी खबर है। फिलहाल अमेरिका ने काबुल एयरपोर्ट को अपने कब्जे में ले लिया है और छह हज़ार सैनिक उतारने की तैयारी में है। वहीं आज भारत की अध्यक्षता में यू एन एस सी की बैठक होने वाली है। फायरिंग के बाद काबुल एयरपोर्ट पर अफरा तफरी का माहौल है। लोग जान बचाने के लिए इधर से उधर भाग रहे हैं। इस भगदड़ में कई लोगों के घायल होने की भी खबर है। काबुल एयरपोर्ट से जो वीडियो निकलकर सोशल मीडिया पर आ रहे हैं, उनमें हालात काफी भयावह दिख रहे हैं। श्रीगंगानगर जिले के पुरानी आबादी थाना क्षेत्र में उदाराम चौक के पास एक वैरायटी स्टोर से दो युवक रुपए निकालकर भाग गए। लोगों ने इन युवकों को पकड़ने का प्रयास भी किया, लेकिन हाथ नहीं आए। यह पूरी वारदात सी सी टी वी कैमरों में कैद हो गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने बताया कि उदाराम चौक के नजदीक एक वैरायटी स्टोर की दुकान में दो युवक घुस गए। इनकी उम्र करीब बीस से पच्चीस वर्ष के बीच है। एक युवक दुकानदार को चकमा देने लग गया, वह दूसरा युवक गले से आठ हजार रुपये निकालकर भाग गया। पुलिस ने बताया कि दोनों युवकों की पहचान के प्रयास किए जा रहे हैं। प्रदेश के थर्ड ग्रेड शिक्षकों के लिए बड़ी खबर है। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने डार्क जोन के शिक्षकों को भी राहत दी है। ऐसे में डार्क जोन के थर्ड ग्रेड शिक्षकों से भी आवेदन आमंत्रित किया गया है। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने जानकारी देते हुए कहा कि जब प्रदेश के सभी शिक्षकों को राहत दी जा रही है तो फिर प्रतिबंधित क्षेत्रों के शिक्षकों को राहत क्यों न दी जाए। उन्होंने कहा कि जनता की लोकप्रिय सरकार इन शिक्षकों के भी तबादले करेगी। पंद्रह सितंबर से पहले सभी शिक्षकों को तबादलों की सौगात दी जाएगी। आपको बता दें कि द्वितीय श्रेणी के बाद अब तृतीय श्रेणी के शिक्षकों के तबादलों को हरी झंडी दे दी है। श्रीगंगानगर जिले के सदर थाना क्षेत्र में सूरतगढ़ रोड बाईपास पर कार की टक्कर से बाइक सवार व्यक्ति की मौत हो गई। पुलिस ने बताया कि सूरतगढ़ बाईपास पर कार की टक्कर से बाइक सवार कृष्ण चंद घायल हो गया था। उसको सरकारी अस्पताल में लाया गया, वहां डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। उसके शव का पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों को सौंप दिया है। मृतक के पुत्र रामकुमार की रिपोर्ट पर कार चालक के खिलाफ तेज व लापरवाही से चलाकर बाइक की टक्कर मारने का मुकदमा दर्ज करवाया गया है। कृष्ण चंद राजस्थान रोडवेज में परिचालक पद पर कार्यरत था। सुप्रीम कोर्ट के बाहर एक महिला और एक पुरुष ने खुद ही जान देने की कोशिश की है। मिली जानकारी के अनुसार दोनों ने सुप्रीम कोर्ट के गेट के बाहर ही खुद को आग लगा ली। दोनों ने गेट नंबर डी के अंदर घुसने की कोशिश की थी, लेकिन पर्याप्त I D के बगैर अंदर जाने पर उनको सुरक्षा कर्मियों ने रोक लिया। इसके बाद ही दोनों ने आग लगा ली। उनको फटाफट पुलिस वैन में राम मनोहर लोहिया अस्पताल ले, ले, लेकर जाया गया। मौके से पुलिस को एक बोतल भी मिली है। आशंका है कि बोतल में ही ज्वलनशील चीज साथ लेकर दोनों आए थे और खुद को उसी समय आग लगा ली। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
हनुमानगढ़ की केंद्रीय जेल में एक बंदी ने पेड़ से फांसी लगा ली, इससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। बंदी को फांसी के फंदे पर लटकता देखकर जेल प्रशासन में हड़कंप मच गया। हनुमानगढ़ जंक्शन पुलिस ने बताया कि जेल में सोनू कुम्हार नामक युवक ने पेड़ से फांसी लगा ली थी। उसको उतारकर सरकारी अस्पताल में लाया गया। वहां डॉक्टरों ने उसको मृत घोषित कर दिया। मृतक हत्या के मामले में बंद था और उसका मामला विचाराधीन था। मृतक मिर्जेवाला मेर गांव का निवासी बताया गया है। पुलिस ने बताया कि मेडिकल बोर्ड से शव का पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों को सौंप दिया है। जयपुर जिले की कोटपुतली थाना पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने दो दिन पूर्व अज्ञात बदमाशों द्वारा घर में घुसकर युवक की गोली मारकर हत्या करने के ब्लाइंड मर्डर केस का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। आरोपियों के कब्जे से अवैध देशी कट्टा व जिंदा कारतूस बरामद किए हैं। पुलिस ने बताया कि एक वर्ष पूर्व की गई मारपीट का बदला लेने की नीयत से आरोपियों ने युवक की हत्या की थी। हनुमानगढ़ जिले के संगरिया थाना क्षेत्र में शादीशुदा युवती से एक युवक की शादी करवाकर करीब डेढ़ लाख रुपए हड़प लेने का मामला सामने आया है। पुलिस ने बताया कि संगरिया निवासी कृष्ण लाल ने मुकदमा दर्ज करवाया है कि उसकी शादी करीब छह माह पहले राजविंदर कौर के साथ हुई थी। यह शादी राजविंदर कौर की बहन बिंदर कौर, सोहनलाल निवासी चौटाला तथा तीन अन्य व्यक्तियों ने मिलकर करवाई थी। लड़की गरीब परिवार से होने का कहकर कपड़े तथा अन्य जेवरात करवाने के लिए इन्होंने डेढ़ लाख रुपए लिए थे। शादी के कुछ दिन बाद ही राजविंदर कौर वापस चली गई। जानकारी मिली कि राजविंदर कौर पहले से ही शादीशुदा थी। इन लोगों ने धोखे में रखकर राजविंदर कौर से शादी करवा दी। पुलिस मामले की जांच कर रही है। जयपुर जिले के जवाहर सर्किल थाना क्षेत्र में बिल जमा करवाने के नाम पर ठगी करने का मामला सामने आया है। पीड़ित ने थाना में आरोपी ठग के खिलाफ बिल के नाम पर चौंसठ हजार तीन सौ छप्पन रुपए हड़प लेने का आरोप लगाया है। पुलिस ने बताया कि पीड़ित का आरोप है कि उसने बिल भरने के लिए रुपए दिए थे, आरोपी ने बिल नहीं भरे और रुपए हड़प लिए। पुलिस मामले की जांच कर रही है। श्रीगंगानगर जिले के रायसिंह नगर कस्बे में आज सुबह स्वास्थ्य विभाग की टीम द्वारा खाद्य पदार्थों के सैंपल भरने की सूचना से हड़कंप मच गया। अधिकतर खाद्य पदार्थों की दुकानें बंद हो गई थी। समाचार लिखे जाने तक टीम ने दो स्थानों पर दूध के सैंपल भरे थे। अन्य स्थानों पर सैंपल भरने की कार्रवाई चल रही थी। सी एम एच ओ कार्यालय से मिली जानकारी के अनुसार अधिकारी लक्ष्मीकांत गुप्ता के नेतृत्व में एक टीम रायसिंह नगर क्षेत्र में गई हुई है। यह टीम सैंपल लेने की कार्रवाई कर रही है। सी एम एच ओ गिरधारी लाल मेहरड़ा ने बताया कि सैंपल भरने का अभियान लगातार चलाया जाएगा। मिलावटखोरों के खिलाफ कार्रवाई करने का निर्णय लिया गया है।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए fighter news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज़ अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.